बिहार सरकार ने सरकारी विद्यालयों से राखी की छुट्टी हटा दी है। इसके साथ ही दशहरा, दीपावली के अलावा बिहार के लोक पर्व छठ पर भी छुट्टी की कटौती की गई है। सितंबर से दिसंबर तक 12 छुट्टियों की छुट्टी हो गई है। बिहार की नीतीश कुमार सरकार ने एक अहम फैसले के तहत इस साल सितंबर से दिसंबर तक की सरकारी स्कूलों की छुट्टियों को संशोधित किया है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk pathak के आने के बाद सरकारी विद्यालयों के बच्चों पर सीधा असर डालने वाला यह पहला फैसला है। इसका पहला असर यही है कि रक्षाबंधन पर भी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों के बच्चों को स्कूल जाना पड़ेगा। इसके साथ ही दशहरा, दीपावली और लोक आस्था के महापर्व छठ की छुट्टियां भी काटी गई हैं। अभी से दिसंबर तक की 23 में से 12 छुट्टियों को खत्म कर दिया गया है। विभाग ने विद्यालयों में 220 कार्य दिवसों को पूरा नहीं होने के कारण बच्चे पर पड़ रहे प्रभाव को इस फैसले का कारण बताया है। प्रारंभिक से उच्च माध्यमिक विद्यालयों तक में 31 अगस्त को राखी के दिन अवकाश नहीं रहेगा। दुर्गा पूजा में छह दिनों की छुट्टी घोषित थी, इसे अब दो दिन कर दिया गया है। रविवार को जोड़कर ये तीन दिन रहेगा। बिहार के लोक पर्व की तैयारियों के मद्देनजर दीपावली से छठ तक लगातार छुट्टी रहती है। इस बार 13 नवंबर से 21 नवंबर तक कुल नौ दिनों की छुट्टी दिख रही थी, लेकिन अब इनकी संख्या चार हो गई है। दीपावली के 12 नवंबर को छुट्टी रहेगी, फिर 15 नवंबर को चित्रगुप्त पूजा व गोवर्धन पूजा के दिन, इसके बाद 19 और 20 नवंबर को छठ पूजा का अवकाश रहेगा। राज्य सरकार के ताजा आदेश के तहत चेलमपुर पर 6 सितंबर, मोहम्मद साहब के जन्मदिन और अनंत चतुर्दशी पर 28 सितंबर, महात्मा गांधी की जयंती 2 अक्टूबर और क्रिसमस डे पर 25 सितंबर को मिलने वाली छुट्टी अब प्रभावित रहेगी। विभाग का कहना है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के तहत प्राथमिक विद्यालयों में कम से कम 200 दिन, माध्यमिक विद्यालयों में 220 दिन का कार्य दिवस जरूरी है। चुनाव, परीक्षा, त्योहार, भीषण गर्मी, भीषण ठंड, बाढ़ आदि के कारण विद्यालयों की पढ़ाई प्रभावित होती है। इसके साथ ही त्योहारों के मौके पर विद्यालयों के बंद होने की प्रक्रिया में भी एक एक रूपता नहीं है, इसलिए वर्ष 2023 के शेष अवकाशों में यह बदलाव किया गया है।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।